हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल tayari online में। आज हम डिस्कस करेंगे वर्कशीट 17 और वर्कशीट है क्लास टेंथ का, 13 August 2020 का वर्कशीट है। आज का टॉपिक है हमारा विकास। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वर्कशीट 17। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, बेल आइकन अवश्य दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए डिस्कस करते हैं वर्कशीट 17। आज का टॉपिक है हमारा विकास और यह टॉपिक हमारा है सामाजिक विज्ञान का। तो यहाँ देखिए अनुच्छेद दिया हुआ है, इसे पढ़कर हमें प्रश्नों के उत्तर देना है। देशों के विकास की तुलना करने के लिए उनकी आय यानी आमदनी की जानकारी महत्वपूर्ण है। जिन देशों की कुल आय अधिक है वह कम आय वाले देशों से अधिक विकसित समझे जाते हैं, लेकिन इस तुलना में कुछ राष्ट्रीय आय इतना उपयुक्त माप नहीं है क्योंकि देशों की जनसंख्या अलग-अलग होती है और इससे प्रति व्यक्ति आय पता नहीं चलती। इसीलिए औसत आय की तुलना की जाती है, जिसे देश की कुल आय को जनसंख्या से भाग देकर निकाला जाता है। औसत आय को प्रति व्यक्ति आय भी कहा जाता है। विश्व बैंक की विश्व विकास रिपोर्ट में इसी को आधार बनाकर देशों को निम्न आय वर्ग, मध्य आय वर्ग और उच्च आय वर्ग या समृद्ध देशों में बांटा जाता है। यहाँ कहा गया है कि देशों को आय के अकॉर्डिंग डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है कि जिसका आय जितना होगा वह उस कैटेगरी में आएगा। तो यहाँ देखिए, जिसका आय सबसे कम होगा जिस देश का, उसको निम्न वर्ग में बांटा जाएगा, और जिसका आय मीडियम में होगा उसको मध्य वर्ग में, और जिसका आय सर्वाधिक होगा उस देश को उच्च वर्ग में या समृद्ध देशों में शामिल किया जाएगा। तो हमारा देश भारत मध्यवर्गीय आय के अंतर्गत आता है। और यहाँ देखिए औसत आय निकालने का भी बता रखा है कि हमें औसत आय कैसे पता चलेगा। देश के प्रति व्यक्ति आय बराबर होता है राष्ट्रीय आय बट्टे में राष्ट्र की कुल जनसंख्या। जब हम राष्ट्रीय आय को डिवाइड कर देंगे राष्ट्र की कुल जनसंख्या से तो हमारा क्या फाइंड हो जाएगा, देश के प्रति व्यक्ति का आय। अब यहाँ देखिए पहला प्रश्न हमारा है, देशों के बीच तुलना में कुल आय की राष्ट्रीय आय की तुलना को अधिक उपयुक्त क्यों नहीं माना जाता है? क्योंकि देशों की जनसंख्या अलग-अलग होती है और इससे प्रति व्यक्ति आय पता नहीं चलता, इसीलिए।
दूसरा प्रश्न देखिए, प्रति व्यक्ति आय क्या होती है? तो प्रति व्यक्ति आय जिस देश की कुल आय को जनसंख्या से भाग देकर निकाला जाता है उसे प्रति व्यक्ति आय कहते हैं। और देखिए यहाँ दूसरा प्रश्न भी है, इसे कैसे निकाला जाता है? तो देखिए इसे निकालने का फॉर्मूला है, आप इसे हमेशा ध्यान रखें। देश के प्रति व्यक्ति आय बराबर होता है किसके? राष्ट्रीय आय, और राष्ट्रीय आय को डिवाइड किया जाता है राष्ट्र की कुल आबादी से, तो हमारा फाइंड हो जाता है देश के प्रति व्यक्ति आय। देश के प्रति व्यक्ति आय बराबर राष्ट्रीय आय डिवाइडेड बाय राष्ट्र की कुल आबादी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, विश्व बैंक की रिपोर्ट के विकास की तुलना के लिए किसे आधार बनाया जाता है? भारत किस आय वर्ग में आने वाला देश है? तो मैंने अभी आपको तो मैंने अभी आपको अनुच्छेद में बताया है कि भारत किस आय में आने वाला देश है। तो सबसे पहले यहाँ जो हमारा पहला प्रश्न है वो देखिए। पहला प्रश्न हमारा है, विश्व बैंक की रिपोर्ट में विकास की तुलना के लिए किसे आधार बनाया जाता है? तो आधार बनाया जाता है औसत आय को। किसे आधार बनाया जाता है? औसत आय को। और दूसरा प्रश्न हमारा है, भारत किस आय वर्ग में आता है? तो हमारा देश भारत मध्यम आय वर्ग में आने वाला देश है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है हमारा? अगला प्रश्न है, किसी देश में कुल आय का बड़ा हिस्सा कुछ ही लोगों के पास हो तो औसत आय भी सही स्थिति नहीं दिखा पाता। सोचिए कैसे? तो चलिए हम इस पर डिस्कस करते हैं। क्योंकि कुछ लोगों के पास अधिक आय है। जब हम औसत ज्ञात करेंगे, कुल संपत्ति की वहाँ की जनसंख्या से भाग देंगे तो औसत आय ज्ञात होता है। अगर मान लेते हैं कि किसी एक देश की कुल आबादी कितनी है, एक देश की कुल आबादी है सौ लोगों की, तो देश की कुल आय कितनी है, तो कुल आय हो गई एक लाख रुपए। तो यहाँ पे औसत निकल जाएगा, औसत आय। यहाँ पे हम ज्ञात कर लेंगे क्या, औसत आय। औसत आय बराबर क्या हो जाएगा, औसत आय बराबर कुल आय, तो कुल आय है एक लाख रुपए। कुल आय को भाग दे देंगे आबादी से, आबादी कितनी है, तो आबादी है सौ लोगों की। चलिए भाग दे देते हैं, तो कितना फाइंड हो गया, हजार। यानी औसत आय कितना निकल गया, औसत आय निकल गया एक हज़ार रुपये। अब यहाँ मान लेते हैं कि पाँच लोगों के पास कितनी है, अस्सी हज़ार रुपये हैं। ठीक है, पाँच लोगों के पास अस्सी हज़ार रुपये हैं, यानी इनकी आय कितनी है, बहुत अधिक है। तो सौ में से पाँच लोगों के पास अगर अस्सी हज़ार है तो कितने लोग रेस्ट बच गए, पंचानवे। पंचानवे लोग एक्स्ट्रा बच रहे हैं। तो पंचानवे लोगों का आय ज्ञात कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा बीस हज़ार को डिवाइड कर देंगे पंचानवे से तो कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा हमारा दो सौ दस दशमलव पाँच दो रुपये। यानी पंचानवे व्यक्तियों की आय कितनी फाइंड हो गई? दो सौ दस रुपये बावन पैसे। तो इस तरीके से अगर हम औसत ज्ञात करते हैं तो यह औसत जो है वह सही स्थिति नहीं दिखा पाता है। तो ये वर्कशीट यहीं समाप्त होता है। आपको वर्कशीट कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, साथ ही अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उन्हें भी हमारे वीडियो से वर्कशीट को सॉल्व करने में हेल्प मिले। आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सबका धन्यवाद।